Hello everyone and welcome back. So आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों में होने वाली Test Anxiety के बारे में। Test Anxiety क्या होती है, बच्चों को हम इससे कैसे बचाएं, इससे बच्चों को क्या नुकसान हो सकता है, उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो डेफिनेटली आपके लिए यूजफुल होने वाला है, वीडियो पूरा जरूर देखिएगा। अच्छा लगे, यूजफुल लगे तो लाइक और शेयर भी जरूर कर देना। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिए बच्चों से ही रिलेटेड और वीडियोस के लिए। चलिए वीडियो शुरू करें। तो एक्चुअली क्या होता है कि हम पेरेंट्स को बच्चों से बहुत ज़्यादा उम्मीदें होती है, चाहे बच्चा कोई आ, क्लास टेस्ट के लिए जा रहा है, छोटा बच्चा है या बड़ा बच्चा है, आ, स्टेज के ऊपर कोई उसकी परफॉर्मेंस होने वाली है या फिर कोई गेम्स में उसने पार्टिसिपेट करा है या चाहे फाइनल एग्जाम हो, क्योंकि हमें बच्चों से बहुत ज़्यादा उम्मीदें होती है तो हम क्या करते हैं कि चाहे बच्चे ने टेस्ट के लिए या अपने परफॉर्मेंस के लिए बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करी है, बच्चा अपने आप में बिल्कुल कॉन्फिडेंट है कि वो अच्छे से परफॉर्म कर पाएगा और उसने उसकी तैयारी भी आपके सामने बताई है कि हाँ मैं ऐसे करने वाला हूँ, लेकिन फिर भी क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा बच्चों से उम्मीदें होती है तो हम क्या करते हैं कि हम चाहते हैं कि बच्चा और ज़्यादा तैयारी करे, और ज़्यादा प्रिपरेशन करे, और ज़्यादा पढ़ाई करे, और हम बच्चे को बोलते हैं कि हमारे पास तो टाइम है, क्यों ना हम एक और बार पढ़ लें, क्यों ना हम एक और बार रिविज़न कर लें, क्यों ना हम एक और बार प्रैक्टिस कर लें, आप एक बार और मुझे सुनाओ। तो इससे एक्चुअली क्या होता है, हम बच्चे को मोस्टली बोलते हैं कि अगर आप अच्छे से परफॉर्म नहीं करोगे क्या होगा, अगर आप स्टेज पे जाकर भूल गए, पहले और ज़्यादा प्रैक्टिस करते हैं और ज़्यादा पढ़ाई करते हैं, तो इससे क्या होता है कि बच्चा तो अपने आप में कॉन्फिडेंट था कि वो अच्छे से प्रिपेयर उसने करा है तो वो अच्छे से परफॉर्म करेगा, लेकिन कहीं ना कहीं हम बहुत ज़्यादा उसको डराते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है कि उसका जो कॉन्फिडेंस होता है वो कहीं ना कहीं डाउन होता जा रहा है और हमारा डर उनके सामने आ जाता है कि मेरी मम्मा इतने डरे हुए हैं तो कहीं ना कहीं ये डरने वाली बात है। और जब वो डर उनके सामने आ जाएगा तो क्या होगा कि उसकी जो तैयारी थी, उसका जो कॉन्फिडेंस था वो डाउन हो जाएगा और डर के मारे वो बिल्कुल ब्लैंक आउट हो जाएगा और वो अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाएगा। एग्जाम के टाइम पे भी वो कुछ भी नहीं लिख पाएगा, ब्लैंक आउट हो जाएगा, पसीना उसका छूट सकता है या फिर आ, कुछ बच्चों में हाथ पैर ऐसे कांपने लगते हैं। छोटे जो बच्चे होते हैं मोस्टली उनको पेट दर्द होना स्टार्ट हो जाता है, पेट में बटरफ्लाई सी उड़ने लगती है। तो एक्चुअली ये सारी चीज़ें अगर बच्चों के साथ हो रही है तो इसका मतलब है कि बच्चे को Test Anxiety हो रही है, बच्चा आपका डरा हुआ है और कहीं ना कहीं आपने या फिर टीचर्स ने या फिर जो लोग बच्चों के आसपास है उनकी वजह से वो डरा हुआ है। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। बच्चों का कॉन्फिडेंस बूस्ट हो ऐसी बातें आपको करनी चाहिए। बच्चे ने अगर एक बार अच्छे से प्रिपरेशन करी है, उसने आपके सामने ओरल्स दिए हैं या फिर परफॉर्म करके बताया है, बार बार उसी चीज़ का रिपीटेशन आप लेंगे या फिर बच्चे को और ज़्यादा डराएंगे, बच्चा डेफिनेटली ब्लैंक आउट हो जाएगा। एग्जाम के टाइम पे भी वो सब कुछ भूल जाएगा और कुछ वो अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाएगा। ये तो एक्चुअली वही बात हो गई जब किसी चीज़ को हम बहुत अच्छे से संभाल कर रखते हैं, जब हमें उस चीज़ की ज़रूरत होती है और चाहे हम कितना भी ढूंढ लें, हमारी आंखों के सामने होती है वो चीज़, लेकिन फिर भी हमें नहीं मिलती है। क्यों? क्योंकि हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हैं, प्रेशराइज है, तो इस वजह से वो आंखों के सामने होते हुए भी क्योंकि हम ब्लैंक आउट है तो वो हमें नहीं मिलेगी। फिर जब हम रिलैक्स है, उसे नहीं ढूंढ रहे हैं, तब वो चीज़ हमें सामने से मिल जाएगी। तो ऐसा बच्चों के साथ भी होता है। बच्चों को अगर आप बहुत ज़्यादा प्रेशराइज करोगे तो उससे बच्चों को anxiety होती है और अगर anxiety बहुत ज़्यादा बढ़ेगी बच्चों को डिप्रेशन हो सकता है। तो इसलिए बच्चों को बहुत ज़्यादा डराना नहीं चाहिए। तो मेहनत करना अच्छी बात है, एग्जाम्स के लिए तैयारी करना भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर उसकी तैयारी पूरी है तो बार बार उसी चीज़ का रिपीटेशन करवा के या उसको डराना बिल्कुल भी नहीं चाहिए। बच्चों को कभी भी आपको ये नहीं बोलना चाहिए कि आ, आपने ये इतना बेकार परफॉर्म किया है, अगर आप और बेकार परफॉर्म करोगे तो आप यहाँ पर पहुंच जाओगे। मोस्टली हम बच्चों को बोलते हैं कि अगर आप पढ़ोगे नहीं तो इन नौकर की तरह काम करोगे। ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं बोलना चाहिए। आप इंस्टेड बच्चों को बोल सकते हो कि आपने अपने हिसाब से अच्छा किया है, अगर आप और अच्छा करोगे तो आप यहाँ पर पहुंच जाओगे। कोई सक्सेसफुल इंसान का आप एग्जाम्पल बच्चों को दे सकते हो कि आप उनकी तरह बन जाओगे। तो इससे बच्चों का कॉन्फिडेंस और ज़्यादा बूस्ट होगा। ना कि बच्चों की कंपैरिजन करनी चाहिए, ना ना कि बच्चों को नीचा दिखाना चाहिए। बच्चों को एग्जाम से पहले बिल्कुल भी डराना नहीं चाहिए, वरना बच्चों को test Anxiety हो सकती है। मोस्टली हम पेरेंट्स एक और गलती करते हैं। हम क्या करते हैं, जब बच्चों की एग्जाम्स होते हैं, बहुत सारे पेपर्स होते हैं, तो हम क्या करते हैं कि एक पेपर अगर हो गया तो हम क्या करेंगे कि वो पेपर खत्म होने के बाद उसी को सॉल्व करेंगे, वहां पर बच्चे ने कितनी मिस्टेक्स करी है वो बच्चे को दिखाएंगे। तो इससे क्या होगा कि बच्चा और ज्यादा स्ट्रेस फील करेगा कि अरे मेरे तो बहुत सारे मार्क्स कटने वाले हैं। तो उसी के स्ट्रेस की वजह से बच्चा अगले पेपर के लिए अच्छे से तैयारी नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो तो स्ट्रेस में है। जब आप स्ट्रेस में होते हो तो आप अच्छे से बिल्कुल भी काम नहीं कर पाओगे, तैयारी नेक्स्ट पेपर की नहीं कर पाओगे। तो अगर एक पेपर बच्चों का हो गया तो छोड़ दे। अगर उसमें बच्चे ने कुछ मिस्टेक्स करी है तो बच्चे को बताओ कि it is completely okay, अगर आपने मिस्टेक्स करी है कोई बात नहीं, नेक्स्ट पेपर की हम अच्छे से तैयारी करेंगे। ना ही बच्चों को डांटना चाहिए ना डराना चाहिए। इससे बच्चों का जो दूसरी पेपर का परफॉर्मेंस है वो भी गिरेगा एंड बहुत सारे मार्क्स कटेंगे। तो इससे बेटर है कि आप बच्चे को और ज्यादा मत डराओ। So this is all for today. I hope कि मेरी ये सारी बातें, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल रही होगी। अगर मेरी इस वीडियो से आपकी कोई मदद हुई है, वीडियो यूजफुल लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिए बच्चों से ही रिलेटेड और वीडियोस के लिए। इसके अलावा और कुछ अगर आप मुझसे पूछना चाहते हो या कुछ बताना चाहते हो तो भी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर से लिख सकते हो। आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। Thank you for watching this video. Bye bye.